मुद मंगलमय संत समाज, धर्म प्रेमी सज्जनों, श्रद्धा मूर्ति देवियों, सदगुरु कबीर का एक पद और उसके आधार पर कुछ निवेदन। सदगुरु कबीर कहते हैं, सोई हित बंधु मोहि भावे, जात कुमारग मारग लावे। सो सयान मारग रही जाई, करे खोज कबहू न भुलाई। सो झूठा जो सुत को तजई, गुरु की दया राम ते भजई। किंचित है एक तेज भुलाना, धनसुत देख भया अभिमाना। पहली बात सदगुरु कबीर इस पद में कहते हैं, सोई हित बंधु मही भावे, जात कुमारग मारग लावे। उस व्यक्ति को मैं अपना भाई समझता हूँ, वह व्यक्ति मुझे बड़ा प्यारा लगता है जो गलत रास्ते में जाते हुए लोगों को समझाकर सही रास्ते पर ले आता है। समाज सेवा के अनेक रास्ते हैं और अनेक उपाय हैं। हर सेवा का अपना एक मूल्य है। कोई किसी प्रकार दुखी है तो उसके दुख को दूर करने में हाथ बटाना, उस दुख को दूर करने का प्रयास करना सेवा है। कोई भूखा है, भोजन दे दें, सेवा हो गई। कोई प्यासा है, पानी पिला दें, सेवा हो गई। कोई नंगा है, किसी के कपड़े फटे हैं, कपड़ा दे दिए, सेवा हो गई। कोई रोगी है, डॉक्टर पास पहुंचा दिए, दवाई दे दिए, सेवा हो गई। गरीब है, कुछ रुपये देकर उसकी गरीबी को दूर करने का प्रयास किया गया, सेवा हो गई। अनेक सेवा है, इनमें से कौन सेवा छोटी कौन बड़ी ये नहीं कहा जा सकता। हर सेवा का अपना मूल्य है। इसलिए हर आदमी को चाहिए कि वह जहाँ पर है, जिस स्थिति में है, अपने ढंग से समाज सेवा के लिए कुछ न कुछ उसे करते रहना चाहिए, क्योंकि हम भी समाज द्वारा उपकृत हैं। हमारे जीवन निर्वाह में, हमारे जीवन उत्थान में समाज का बहुत बड़ा योगदान है। कितने लोग कहते हैं समाज ने मुझे क्या दिया, अरे समाज न मिला होता तो दुनिया में जीवित नहीं रहते। दुनिया में हम जीवित हैं तो समाज के उपकार से जीवित हैं। लोग कहते हैं कि मैंने अपने बलबूते किया। ठीक है, अपने बलबूता आपने किया। तो जो कि, जिस किताब को पढ़ करके आप विद्वान हुए हैं उस किताब को भी आपने लिखा होगा। जिस विद्यालय में पढ़ करके आपको डिग्री मिली उस विद्यालय का निर्माण आपने ही किया होगा। किसी ने तो आपको किया नहीं ना, आपने स्वयं के बलबूते किया है। जिस सड़क से आप चलते हो उस सड़क का निर्माण भी आपने किया है, क्योंकि आपने स्वयं के बलबूते पर विकास किया है। सोचो जरा, जिस भोजन को हम खाए हैं वो भोजन का निर्माण भी हमने नहीं किया, किसी और ने किया है। जो कपड़ा हम पहने हैं उस कपड़े का निर्माण हमने नहीं किया, किसी और ने किया है। पदे पदे समाज का उपकार हम पर है, हम पदे पदे समाज से उपकृत हैं। इसलिए किसी भी आदमी को यह नहीं कहना चाहिए कि समाज ने मुझे क्या दिया या समाज मुझे क्या देगा, समाज मुझे क्या दे सकता है। हर आदमी को यह सोचना चाहिए कि समाज को मैंने क्या दिया है और मैं क्या दे सकता हूँ। राष्ट्र ने आपको क्या दिया, राष्ट्र आपको क्या दे सकता है, यह बात भूल जाओ। राष्ट्र को आपने क्या दिया है इसका ख्याल करो। राष्ट्र को आप क्या दे सकते हैं इस बात को सोचो। देना शुरू तो करें तब मिलेगा। बेटा बंद, बात करना बंद कर दिया करो, मोबाइल साइलेंट रखो या स्विच ऑफ। देना शुरू तो करें तो पता चलेगा कि हमें मिलता भी है। जो आदमी देना जानता ही नहीं है वह आदमी कभी महसूस नहीं करता कि मुझे मिलता भी है। देने वाले को ही मिलता, देने वाले को ही महसूस होता है कि मुझे मिल रहा है। तो जिस स्थिति में हैं कुछ न कुछ देना शुरू करें, लोगों की सेवा, समाज की सेवा में लगाने का प्रयास करें। कुछ न कुछ लगा सकते। कोई आदमी ऐसा नहीं है जिसके पास कुछ ना हो। हर आदमी पास कुछ ना, गरीब से गरीब आदमी के पास भी कुछ न कुछ है, वो दे सकता है। यहाँ साहब कहते हैं सबसे बड़ी सेवा क्या है? हर सेवा का मूल्य है। समाज के लिए बड़ा उपकार कौन करता है? जो गलत रास्ते में जाते हुए लोगों को समझाकर सही रास्ते पर ले आता है।
एक आदमी बिगड़ता है तो ये नहीं है कि वही आदमी बिगड़ा। एक आदमी बिगड़ता है तो परिवार बिगड़ता है, एक आदमी बिगड़ता है तो गांव बिगड़ता है। एक शराबी आदमी है, स्वयं कमाता है, मजदूरी मिलती है, अपनी कमाई के पैसे से शराब खरीदता है और पीता है। वो कह सकता है अपनी कमाई के पैसे से मैं शराब पीता हूँ, किसी का क्या नुकसान? लेकिन अपनी कमाई के पैसे से शराब तो उन्होंने पिया, ठीक है। जब अपनी कमाई के पैसे से शराब पी लिया, उसकी पत्नी भूखी, बच्चे भूखे, पत्नी और बच्चे का भार कहाँ जाएगा? समाज पर जाएगा कि नहीं जाएगा? शराब के नशे में चल रहा था, एक्सीडेंट हो गया, अब पत्नी बच्चे की जिम्मेदारी कौन संभालेगा? वो मर कर आएगा, वो मर गया आदमी वो संभालेगा, समाज संभालेगा, परिवार वाले संभालेंगे? कौन संभालेगा? उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? समाज पर गया कि नहीं गया? शराब पी करके आया, पत्नी बच्चे सो गए, दरवाज़ा बंद करके, दरवाज़ा पीटता है, जोर से चिल्लाता है, गाली बकता है, पड़ोसियों की नींद टूटती है, पड़ोसियों की नींद हराम हो जाती, पड़ोसी जाग जाते हैं। शराब तो उन्होंने पिया है, सो है, पड़ोसियों ने कौन सा अपराध किया है कि पड़ोसियों की जगा रहा है वो आदमी? नुकसान किसका हो रहा है? समाज का हो रहा है कि नहीं हो रहा है? कैसे कह सकते हो कि मैंने अपनी कमाई के पैसे से शराब पिया, किसी को नुकसान नहीं हो रहा है? एक आदमी बिगड़ता है, एक आदमी गलत रास्ते में जाता है, वो अपना बिगाड़ करता, अपने परिवार का, अपने मोहल्ले का, अपने गांव का बिगाड़ करता है। और परिवार, मोहल्ला, गांव बिगड़ा तो राष्ट्र बिगड़ेगा, बिगड़ेगा। राष्ट्र है क्या चीज़? इसलिए स्वयं गलत रास्ते पर न जाएं, किंतु कोई आपका प्रेमी, कोई आपका संबंधी, कोई आपका परिचित गलत रास्ते में जा रहा है, गलत काम कर रहा है, तो उसे समझाने की कोशिश करें, कभी प्यार से, कभी डांट कर, कभी डपट कर सही रास्ते में लाने की कोशिश। एक बिगड़े आदमी को आप सही रास्ते पर ले आए तो हजारों हजारों लोगों का आपने उपकार किया है। एक सज्जन कहते थे, अभी ध्यान शिविर में आए थे इलाहाबाद, एक जगह नौकरी करते हो, कहते हैं कि साहब, जहाँ मैं नौकरी करता हूँ, पहले तो लोगों ने मुझे पागल कहा, मेरी बात लोग सुनते ही नहीं थे, लेकिन मैं अपनी बात कहता गया, कहता गया। जो शराबी थे, जुआड़ी थे, उनके पास बैठता गया, समझाता गया, कभी डांटा, कभी किस किया, कभी कुछ किया। धीरे धीरे लोग मेरी बातों सुनने लगे। और मैंने जहाँ, जहाँ मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ अब तक मैं चालीस लोगों की शराब छुड़वा दिया है। उनके परिवार में जाता हूँ, उनकी पत्नी कहती, भैया आपने हमारे ऊपर बड़ा उपकार किया, आप आए तो हमारा जीवन सुधर गया, हमारा परिवार सुधर गया, हम तो स्वर्ग में, हम तो नरक में जी रहे थे। कितना बड़ा उपकार हुआ वो। किसी आदमी को धन देना उसकी सेवा तो है। हर माता पिता के मन में ये भावना होती है कि हम अपने बच्चों के लिए कितना ज़्यादा से ज़्यादा धन छोड़ कर के जाएं, कितना ज़्यादा ज़्यादा धन इकट्ठा कर लें, कितना बड़ा मकान बना लें। अच्छी बात, जो आप कर सकते हैं अपने बाल बच्चों के लिए करें, लेकिन बच्चों को धन देने की अपेक्षा करना चाहिए, बच्चों को धन देने के पहले यदि आपने अपने बच्चों को यह बुद्धि नहीं दी है कि धन का खर्च कैसे करना चाहिए, तो धन देना उनके साथ अन्याय करना है। क्योंकि आपने धन तो दिया, लेकिन धन खर्च करने की बुद्धि नहीं दी, तो आपके बच्चे आपसे प्राप्त धन को जुआ शराब व्यभिचार में खत्म कर देगा। इसलिए बच्चों को धन देने के पहले धन खर्च करने की कला दीजिए। धन देने के पहले धन कैसे पैदा किया जाता है इसकी सीख दीजिए, तो आप अपने बच्चों को जो धन देंगे वो धन का दुरुपयोग नहीं होगा, वो धन का दुरुपयोग सेवा में होगा, वो धन का सदुपयोग सेवा में होगा। धन देना पर्याप्त नहीं है, अच्छी बुद्धि देना पर्याप्त है। और इसकी चिंता किसी माता पिता को नहीं है। आज शिकायत, घर घर में शिकायत। मैं ये नहीं कहता कि माता पिता का ही दोष है, दोष बच्चों का भी है, बहुतों का दोष है। लेकिन घर घर में शिकायत, क्या करें महाराज, कलयुग का जमाना, बच्चे बात नहीं मानते, आज्ञा नहीं मानते, बच्चे समान, बच्चे सामने जवाब देते हैं महाराज, फटफट कह देते हैं, कोई मुलाहिजा नहीं रखते। है, ये शिकायत है।
शिकायत गलत नहीं है, लेकिन इसमें दोषी बच्चे ही नहीं हैं, दोषी आप लोग भी हैं। बच्चों को बिगाड़ने का काम आप लोगों ने भी किया है। मैं आप लोगों से पूछता हूँ, इसमें तमाम बुजुर्ग लोग बैठे हैं, कितने बुजुर्ग ऐसे हैं जिन्होंने कहा होगा कि बेटा अमुक जगह सत्संग हो रहा है, अमुक जगह धार्मिक कथा हो रही है, चलो तो मेरे साथ। उनको बच्चे को आप कितने बार ले गए हैं, ले गए हैं सत्संग में, बताइए, हाथ उठाइए जरा, कितने बच्चे बुजुर्ग मिलेंगे? कोई बुजुर्ग नहीं है, अपने बच्चों का सत्संग में नहीं ले जा सकते, क्योंकि ले ही नहीं जाओगे तो उठाओगे कैसे हाथ? तो गलती आपकी है कि बच्चे की? बचपन से आपने ले गए। यदि आप बचपन में अपने बेटे को मंदिर में ले गए होते होते उनकी अंगुली पकड़ कर आपके बुढ़ापे में आपका बेटा आपका अंगुली पकड़ मंदिर पहुंचा देता। लेकिन आपने तो कभी अंगुली, बच्चे की अंगुली पकड़ना सीखा ही नहीं ना, अब सिखाया भी नहीं है। कैसे अब आपके बच्चे आपकी बात मानेंगे? जब आप स्वयं अपने बच्चे को धार्मिक स्थल से दूर करना चाहते हैं, कभी मंदिर आप नहीं ले जा सकते, किसी अपने बच्चों को आप सत्संग में नहीं ले जा सकते, अपने बच्चे को आप संतों के पास नहीं ले जा सकते, तो कहाँ जाएंगे बच्चे? जुआरियों के पास बैठेंगे, शराबियों के पास बैठेंगे, व्यभिचारियों के पास बैठेंगे, चोर के पास बैठेंगे, और फिर वे बच्चे आप, आप पलट करके दे देंगे, जवाब देंगे। दोष किसका है? मानता हूँ बच्चों का भी दोष है, लेकिन उससे अधिक दोष आप लोगों का है, बुजुर्गों का दोष है। आपने शिक्षा क्या दी है अपने बच्चों को? कभी धार्मिकता की शिक्षा दी? हाँ, यदि कोई बच्चा कह देगा, पंद्रह साल, सोलह साल, अठारह साल, बीस साल का बच्चा है, आप घर में हैं, आपके बेटे ने कहा पिताजी अमुक जगह सत्संग हो रहा, जा रहा हूँ। कहे कि दिमाग खराब हो गया है, अब अभी तो इसी, इसी उम्र में सत्संग में जा रहे हो। यदि आपका बच्चा कह दे सत्संग में जा रहा हो तो कहेंगे बच्चा दिमाग, आप कहेंगे बच्चा दिमाग खराब हो गया। कहे पिताजी सिनेमा देखने जा रहा हूँ, तब नहीं कहोगे कि दिमाग खराब हो गया है। सत्संग में जाने से दिमाग खराब होता है, सिनेमा देखने से दिमाग बढ़ता है ना, तो वही परिणाम तो आ रहा है आपके पास। शिकायत क्यों करते हो आप? इसलिए बच्चा बिगड़ा है, सामने जवाब देता है, आज्ञा नहीं मानते हैं, तो माथे पर हाथ धर करके सोचो कहीं मेरी गलती तो नहीं है इसमें, बच्चे को बिगाड़ने में मेरा हाथ तो नहीं है। जवाब आपको मिलेगा तो माथा पीटने के अलावा कोई उत्तर नहीं मिलेगा।
इसलिए सही सीख देना शुरू करें। मैं ये नहीं कहता कहीं इसके सत्संग होता हो। किस, मैंने कल भी कहा था कि सत्संग मात्र सत्संग होता है, अमुक मत और पंथ और संप्रदाय से कोई मतलब नहीं होता है। ज्ञान, भक्ति, धर्म, संयम, सद्गुण, सदाचार माता पिता के प्रति आज्ञा पालन, उनकी सेवा किस मत और पंथ का है सब? ये तो मानवता की चीज़ है तो हमारे जीवन की चीज़ है। जीवन की बुनियादी बातें ही हम भूल गए हैं। तो आगे आध्यात्मिक विकास क्या होगा? आध्यात्मिक विकास हम इतना मान लेते हैं, गंगा गए, नहा लिए, किसी मंदिर के सामने हाथ जोड़ लिए, बस वो दो फूल चढ़ा दिए, बस हो गया धर्म। ये धर्म वर्म से कोई मतलब नहीं है सबसे। धर्म का मतलब तो शील है, धर्म का मतलब करुणा है, धर्म का मतलब संयम, धर्म का मतलब चरित्र है, धर्म का मतलब सद्गुण सदाचार है। आप जैसे होंगे वैसे तो होगा। कल्पना करो, किसी दिन आपका बेटा आपसे ये पूछे, पिताजी, हर बेटे का कर्तव्य होता है अपने पिता के बताए रास्ते पर चलना, अपने पिता का आदर्श सामने रखना, पिता का अनुगमन करना। पिताजी, आप ये बताएँ कि आपके जीवन में कौन कौन सी अच्छाइयाँ हैं जिनका मुझे अनुकरण करना चाहिए तो आप क्या उत्तर दोगे? कितनी अच्छाइयाँ गिनाओगे? छाती पर हाथ धर कर सोचिए। मुश्किल से दो चार अच्छाई गिना पाओगे तो बहुत बड़ी बात होगी। और शिकायत है कि है कि ज़माना खराब आ गया है। शिकायत यह है कि बेटा बात नहीं मानता है। शिकायत यह है कि बेटा सम्मान नहीं करता है। आपने कौन सा आदर दिखलाया बेटे को? आपका जीवन स्वयं आदर्श नहीं है तो बेटा सीखेगा कहाँ से? सीखेगा बाहर से, और जो सीखेगा उसी परिणाम आ रहा है सामने। इसलिए धर्म की शुरुआत आप अपने घर से करिए। धर्म की शुरुआत अपने जीवन से करिए। और बच्चा जब से होश संभालने लग जाए तब से धर्म की सीख देना शुरू करिए। धर्म की सीख देने का मतलब बड़ों के प्रति माता पिता के प्रति, बुजुर्गों के प्रति आदर।
उनके प्रति सम्मान भाव, उनकी आज्ञा का पालन, कर्तव्य का पालन, सेवा परायणता, यही तो धर्म है। फिर इसके आगे जब और धर्म आप जो भी आपको एक गिना लें। यहाँ सदगुरु कबीर कहते हैं, सोई हित बंधु वही भावे जात कुमारग मारग लावे। वह व्यक्ति मुझे अच्छा लगता है जो कुमार्ग में जाते हुए को सुमार्ग में ले आता है। आत्मा परमात्मा की बात कहना बहुत सरल है। आकाश पताल की बात करना, स्वर्ग में जाने के बाद जीव ऐसा ऐसा सुख भोगना, ऐसा ऐसा सुख भोगता है, ये कहना बहुत सरल है। क्या लगता है कल्पना की बात करने में? यथार्थ जीवन की बात कहने और सुनने में रुखी लगती है, लेकिन हकीकत वही है, उसी को उतारने में कठिनाई होती है। इसलिए आत्मा परमात्मा को रहने दीजिए अपनी जगह पर, भूल जाइए कुछ समय के लिए उसको, जीवन को समझना शुरू करें, परिवार को समझना शुरू करें। जीवन और पर, और परिवार को समझा नहीं, बस डर पड़े हैं आत्मा परमात्मा की व्याख्या करने, परमात्मा को खुद करने। क्या करोगे परमात्मा को खुद करें? परिवार वालों को खुश कर लो पहले। परिवार वाले खुश नहीं है, परमात्मा खुश हो जाएगा। कैसे खुश हो जाएगा? जीवन ठीक से जीना तो शुरू करें। जो व्यक्ति जीवन को नहीं समझ सकता है वह व्यक्ति परमात्मा को कभी समझ ही नहीं सकता है, चाहे चारों वेदों का विद्वान क्यों ना हो जाए। मैंने कल कहा था, रावण जीवन को समझा होता तो वह काम करता जो उन्होंने किया। दुर्योधन जीवन को समझा होता तो वही काम करता जो उन्होंने किया। विद्वान तो था रावण, विद्वान तो था दुर्योधन, दुर्योधन अनपढ़ तो नहीं था, राजकुमार था, पढ़ा लिखा था, बड़ा बुद्धिमान था, सबको समझा था, जीवन को नहीं समझा था। और जीवन को जो नहीं समझ सकता वो परमात्मा को कभी समझ ही नहीं सकता है। इसलिए परमात्मा को धर दीजिए किनारे, जीवन को समझ लीजिए। जीवन को जब समझ जाएंगे तो परमात्मा अपने आप समझने में आ जाएगा। स्वयं सही रास्ते पर चलें और दूसरों को सही रास्ते पर चलने की प्रेरणा दें। इतना जरूर है कि कोई किसी को ज़बरदस्ती किसी रास्ते पर चला नहीं सकता है, प्रेरणा दे सकता है, लेकिन प्रेरणा ही तो मुख्य है। अध्यापक बच्चों को पढ़ाता है तो प्रेरणा देता है, किसी के अंदर घुसता नहीं है, किसी के अंदर ज़बरदस्ती विद्या डालता नहीं है। अध्यापक पढ़ाता है, प्रेरणा देता है, बच्चों के अंदर जो शक्ति है उसका उद्घाटन, उस शक्ति उद्घाटन करता है। उसी में से कुछ बच्चे प्रेरणा पा करके आगे बढ़ जाते हैं, कुछ सामान्य रहते हैं, कुछ पिछड़ के जाते हैं, कुछ जहाँ के तहाँ रह जाते हैं। ऐसे ही प्रेरणा देना हमारा काम है। अब प्रेरणा दी न दी जाए तो तो समाज और बिखर जाएगा, कहाँ जाएगा, कोई ठिकाना नहीं होगा। जो हम हमारी बातों को सुन सकता है उन्हें हम सुनाने का प्रयास करें, सही सीख दें। ये भी हम नहीं मानते कि जितने लोगों को हम अपनी बात हम कहते हैं वो सब सब हमारी बात मान ही लेते हैं और सब सब सुधर जाते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। हम हजार लोगों से अपनी बात कहते हैं, हजार में एक आदमी भी सुधर गया तो हम मानते हैं हमारा काम सफल हो गया। कौन किसकी बात, कौन किसको बदल सका है, कौन मनवा सका अपनी बात को। महाभारत में ये बात आती है, महर्षि वेद व्यास कहते हैं, ऊर्ध्व बाहुर विरुम में न में कच्ची शृणोति है धर्मादर्थ कामस कस्मात् धर्मो न सेव्यते। महर्षि वेद व्यास जैसा समर्थ विद्वान, जिनके जैसा विद्वान पूरी दुनिया में मिलना मुश्किल, वो महर्षि वेद व्यास जी हार करके कहते हैं कि मैं दोनों हाथ ऊपर उठा करके कहता हूं, लेकिन मेरी बातों को कोई सुनता नहीं है, कोई मानता नहीं है। धर्मादर्शस कामस कस्मात् धर्मो न सेव्यते। मैं कह रहा हूं, धर्म से लौकिक और परलौकिक दोनों की उन्नति होती है, इसलिए धर्म का सेवन क्यों नहीं करते हो? इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने जो कहा किसी ने माना नहीं। यदि किसी ने न मानी होती उनकी बात तो उनकी बात हम तक कैसे पहुंचती? किसी ने तो मानी, किसी ने मानी, उन्होंने दूसरे कहा, उन्होंने माना, फिर उनकी बात हम तक आ गई। प्रयास करना हमारा काम है। प्रयास करते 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 उसी में कुछ लोग सुधरते हैं। तो मैं कह रहा था, समाज की सबसे बड़ी सेवा क्या है? जो लोग गलत रास्ते में जा रहे हैं, समझा करके उन्हें सही रास्ते पर लाने का प्रयास करना। आखिर किसी ने हमें समझाया, उनकी बात हमें अच्छी लगी, हमने गलत रास्ते का त्याग कर दिया, उसके पश्चात जितनी शक्ति है अच्छे रास्ते पर चलने का प्रयास कर रहे हैं, तो उनका उपकार तो है हमारे ऊपर। तो उस ऋण से उऋण होने के लिए हम भी अपनी बात कहते जाएं, किसी को समझा दे, कोई ना कोई समझ, समझेगा ही।
सो सयान मार्ग रही जाई, करे खोज कबहू न भुलाई। सदगुरु कहते हैं, वह व्यक्ति भी बहुत समझदार है, जो किसी के समझाने पर समझ करके सही रास्ते पर चलना शुरू कर देता है। अनेक लोग ऐसे होते हैं। कितने लोग मिले, एकदम बिगड़ा हुआ जीवन। बातें बताई गई, उनकी समझ में बात आई, जीवन एकदम बदल गया। लोग विश्वास नहीं करते थे कि आदमी ऐसा बिगड़ा हुआ आदमी होगा, रहा होगा पहले, आज एकदम सज्जन। हर मत के संतों द्वारा सुधार हुआ है। तो वे आदमी भी बड़े समझदार कि किसी की बात को सुन करके मान लिया और मान करके सही रास्ते पर चलना शुरू कर दिए। अब फिर वो स्वयं भी दूसरों को समझाते हैं, यही है दीप से दीप जलना। हमने किसी को समझाया, उन्होंने किसी को समझाया, बस दीप से दीप जलता चला गया। सुधार ऐसे ही होता है। लेकिन कुछ ऐसे लोग होते हैं इनमें ही और आगे बढ़ने वाले, करे खोज कबहू न भुलाई। कुछ लोग ऐसे होते हैं, उन्हें जितना बता दो उतना मान लेते हैं, उतने में रुक जाते हैं। अच्छा है। कुछ ऐसे लोग होते हैं और आगे खोज करते हैं, जितना बताया गया उतने में वो रुकते नहीं हैं, आगे की यात्रा जारी रखते हैं और जारी रखते रखते सही ज्ञान को शोध लेते हैं। खोजी आदमी कभी भूलता नहीं है, भटकता नहीं है। जो आदमी किसी की बात को आंख मूंद करके मान लेता है, उसके भूलने भटकने का चांस रहता है। लेकिन किसी की बात को सुन करके स्वयं विचार करता है, तर्क करता है, विवेक करता है और विवेक के पश्चात मानता है, वो भूलता भटकता नहीं है। भागवत महापुराण में दत्तात्रेय जी के 24 गुरु का वर्णन आता है। तो 24 गुरु उन्होंने की थी, इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने 24 जगह से दीक्षा ली थी, नहीं, उन्होंने 24 जगह से सार लिया था। उनके 24 गुरुओं में सांप है, मछली है, कुरर पक्षी है, बाज है, बहेलिया है, चोर है, बेसिया है, बान बनाने वाला है, अनेक लोग हैं, मधुमक्खी है, मृगा है। तो क्या इनसे दीक्षा लिया उन्होंने? इनसे प्रेरणा लिया। पिंगला नाम की एक वेश्या श्रृंगार करके, रात होने पर श्रृंगार करके दरवाजे पर बैठी कि कोई पुरुष आएगा मेरे पास।
इंतजार करती रही, करती रही। रात दस बज गई, कोई पुरुष नहीं आया। ग्यारह बज गए, कोई पुरुष नहीं आया। बारह बज गए, कोई पुरुष नहीं आया। अब आना, लोगों का आना जाना बंद लगभग। कोई इक्का दुक्का गुजरने लगा दस मिनट आधे घंटे में। पिंगला देखती थी कि वो पुरुष आ रहा, सोचते हो पुरुष मेरे पास आ रहा है। आता था, आगे खिसक जाता था, निराश हो जाती थी। ऐसा करते करते रात काफी गुजर गई, कोई पुरुष नहीं आया। पिंगला उदास हो गई। और उदास तो हो गई, लेकिन अंदर की आंख खुल गई। कहती है, ये हाड़ मांस के पुरुष टट्टी पेशाब जिनके शरीर में भरे हुए हैं, अरे मूर्खा, तो उन लोगों से सुख चाहती है? ये खुद ही दुखी हैं, विषय के कीट बने हुए हैं, ये तुझे क्या सुख देगी? ऐसे पुरुष तुम्हें क्या सुख देंगे? फाटक बंद कर दी, चले गए, अपने खूब धिक्कारती है। और उसी दिन से उन्होंने वेश्यावृत्ति बंद कर दिया। राजा के पास संदेश भेजा दिया कि आज से मैंने वेश्यावृत्ति बंद, अब मुझे ये काम नहीं करना, ग्लानि होगी। उस पिंगला वेश्या से दत्तात्रेय ने सीख ली, उस पिंगला वेश्या को उन दत्तात्रेय ने अपना गुरु मान लिया और कहा, आशा ही परमम दुखम नैराश्यम परमम सुखम यथा संसिद्ध कांताशाम सुखम सुस्वापी पिंगला। आशा ही परम दुख है, आशा छोड़ करके निराश हो जाने में सुख है। जैसे पिंगला वेश्या ने जब पुरुषों की आशा त्याग दी तो सुखी होगी। पिंगला वेश्या दत्तात्रेय का गुरु बन गई, बन के आगे उन्होंने दत्तात्रेय ने शिक्षा ले ली उनसे। तो दत्तात्रेय का चौबीस गुरुओं का वर्णन सार ग्रहण करने की प्रेरणा है यहाँ पर। जहाँ दत्तात्रेय जी के चौबीस गुरुओं का वर्णन है, वहीं पर एक बहुत महत्वपूर्ण श्लोक आता है भागवत पुराण में, आत्मैव ह्यात्मनो गुप्ता निर्वेद्येत यदा खिलात अप्रमत यदम पश्येत ग्रस्तम कालाहीना जगत। आत्मा ही आत्मा का रक्षक हो जाता है। हम सोचते हैं कि अमुक आदमी हमारा रक्षक है, अमुक आदमी हमारा रक्षक है, अमुक आदमी हमारा रक्षक है। बाहरी दृष्टि से तो है, पारिवारिक दृष्टि से, सामाजिक दृष्टि से, राष्ट्रीय दृष्टि से आदमी एक दूसरे का रक्षक होता है। आदमी ही आदमी का भक्षक भी होता है पारिवारिक, सामाजिक, राष्ट्रीय दृष्टि से, लेकिन आदमी ही आदमी का रक्षक भी होता है। लेकिन आध्यात्मिक दृष्टि से देखें तो कौन किसका रक्षक है? आत्मव्याप्तनो गुप्ता, भागवतकार कहते हैं, आध्यात्मिक दृष्टि से, उच्च ज्ञान की दृष्टि से देखें, हकीकत की दृष्टि से तो आत्मव्याप्तनो गुप्ता, आत्मा ही आत्मा का रक्षक होता है। हर जीव अपना रक्षक स्वयं होता है। कब? निर्वेद्येत यदा खिलात, जब अखिल संसार के प्रति निर्वेद हो जाता है, दृढ़ वैराग्य। वैराग्य का मतलब अनासक्त, निर्मोहता। इसी शरीर और संसार में रहते हुए, शरीर का निर्वाह और संसार की सेवा करते हुए जब मन निर्मोह, निष्काम और अनासक्त हो गया, तब आदमी अपना रक्षक स्वयं हो गया। ध्यान दें, वैराग्य का मतलब संसार से भागना नहीं होता है। वैराग का मतलब संसार का त्यागना नहीं होता है, सांसारिकता का त्याग होता है। वैराग संसार का त्याग नहीं है, वैराग संसारिकता का त्याग। संसारिकता का मतलब प्रपंच, मन का मोह, मन का जो राग द्वेष, मन का जो विकार है, उनका त्याग वैराग। संसार छोड़कर ये कोई कहाँ जाएगा? रहना संसार में है, लेकिन संसार में रहते रहते संसार की आसक्ति, संसार की कामना का त्याग। जैसे कमल का पत्ता पानी में रहता है, लेकिन पानी में रहते हुए भी लिपायमान नहीं होता है। कमल के पत्ते को पानी से निकाल करके बाहर फेंक दें, कुछ देर में मुरझा जाएगा, सूख जाएगा। जब तक पानी तब तक वो हरा भरा है, जीवित है, लेकिन उसमें रहते हुए भी उसमें लिपायमान नहीं है। ऐसे ही संसार में रहें, संसार की सेवा करें, लेकिन मन को संसार से ऊपर उठा करके रखें। सदगुरु कबीर की एक साखी है, सदगुरु ऐसा कीजिए, लोभ मोह भ्रमनाए, दरिया से न्यारा रहे दिखे दरिया माए। संसार में रहते हुए भी ही संसार से अलग, समुद्र में रहते हुए समुद्र से अलग। वो कैसे होगा? जब लोभ और मोह ना हो तब। तो आत्मा ही गुप्ता निर्वेद्येत यदा खिलात, आत्मा ही आत्मा का रक्षक हो जाता है जब संपूर्ण संसार के प्रति मन में पूरी अनासक्ति और निर्मोहता हो जाती है। इसीलिए तो गीताकार बार बार कहते हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, कर्म करने में तुम्हारा अधिकार है, फल में नहीं। गीता क्या उपदेश देती है? बार बार गीता निष्काम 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 होने का उपदेश देती है। कर्म करो, कर्म, पूरी गीता पढ़ो, पूरी गीता कर्म के लिए कही गई है। कहानी ये कहती है कि अर्जुन ने हथियार डाल दिया था, कि अब मुझे लड़ाई नहीं करनी है। तब महाराज कृष्ण ने उपदेश दिया, जागृत किया, प्रेरणा दिया और कर्म करने की प्रेरणा दी। लेकिन कर्म करते हुए कहा कि निष्काम रहो, कर्म काम करो, कर्म किसी काम के फल में लिपायमान मत हो जाओ, अपने को डुबा मत दो। काम तो करना पड़ेगा, कहाँ जाएंगे बिना काम किए? संसार में जो कुछ रौनकता है कर्म का ही परिणाम है। जो आज ज्ञान विज्ञान का विकास हो रहा है, जो कला कौशल हम देख रहे हैं, ये सब कर्म का ही तो परिणाम है। इसलिए जो आदमी जहां है, जिस स्थिति में है, डट करके काम करना चाहिए। लेकिन काम करते हुए भी निष्काम ये भी सोचना चाहिए कि एक दिन दुनिया से विदा होना है, उसको भी ख्याल रखो। काम करें डट करके, लेकिन विदा होना है इसको भी ख्याल रखें। विदा होना उसको ख्याल रखेंगे तो पाप नहीं होगा। हम विदा होना है उसको भूल कर जाते हैं तभी पाप होता है। अभी मौत आ जाए कोई पाप हम कर पाएंगे? सारा पाप मौत को भुला करके होता है। इसलिए काम करें, लेकिन कर्मों में लिपायमान ना हो। ईशावास्योपनिषद में जो शुक्ल यजुर्वेद का चालीसवां अध्याय है, एक बढ़िया मंत्र आता है। ऋषि कहते हैं, कुर्वन्नेवे कर्माणि जिजीविषे शतम समाः एवं तो नान्यथे तो वस्ति न कर्म लिप्यते नरे। कुर्वन्नेवे कर्माणि, कुर्वन्नेवे कर्म करने की इच्छा करते हुए जिजीविषे शतम समाः सौ साल जीने की इच्छा करो। वेद के ऋषि सौ साल जीने की बात कहते हैं। वेदों में कहीं नहीं लिखा गया है कि अमुक आदमी एक लाख साल जीता रहा या एक करोड़ साल जीता रहा या एक अरब साल जीता रहा। ये पुराण के लेखक बड़े वीर हो गए हैं जो एक एक लाख, दो दो लाख, दस दस लाख, बीस बीस लाख, क्या क्या, दस दस, ग्यारह ग्यारह अरब लोगों को जिला देते हैं। पुराण के लेखक गप मारने में बड़े वीर हो गए हैं। वेदों के ऋषि बड़े सरल हैं, ईमानदार हैं। वेद के ऋषि ऐसा गप नहीं मारते हैं। वे सौ साल की ज़िंदगी मानते हैं और सौ साल की ज़िंदगी मान करके ही पच्चीस पच्चीस साल का चार आश्रम का विधान किया गया है। यदि एक लाख साल के कोई जीता है, कोई पाँच लाख साल जीता है, तो पच्चीस पच्चीस साल का चार आश्रम कैसे हो गए जीवन में? पच्चीस साल तक ब्रह्मचर्य, फिर छब्बीस से पचास साल तक गृहस्थ, इक्यावन से पचहत्तर तक वानप्रस्थ, पचहत्तर से सौ साल तक संन्यास। ये सौ साल की ज़िंदगी मान कर तो विधान होगा ना। कोई एक लाख साल जी रहा है, कोई दस हज़ार जी रहा है, कोई दस लाख जी रहा है, कोई एक करोड़ जा रहा है, तो चार आश्रम का विधान कैसे हो गए इसमें? तो पुराणों में तो लिखा है इतने, इतनी तो झुठाई, इतना इतना गप कि क्या कहा है, लेकिन वेदों में कहीं ऐसा नहीं कहा गया है। वेद कृषि बार बार ये कहते हैं, जीवम सरदम जीवम सरदस्तम पश्यम सरदस्तम श्रृण्वाम सरदस्तम प्रभवाम सरदा शतम। हम सौ साल तक जिए, सौ साल देखें, सौ साल सुने, सौ साल बोलें, सौ बारम्बार ऋषि सौ साल की बात कहते हैं। कहीं सरदा शतात कहते हैं, सौ से भी ऊपर, कोई कोई हो जाते हैं सौ से ऊपर, तो सौ साल की जिंदगी मानी गई। यहाँ ऋषि कहते हैं कुर्वन्ने वे कर्माणि जिसे शतम समा, कर्म करते हुए सौ साल जीने की इच्छा रखो, लेकिन एवं तो नान्य थे तो अस्ति न कर्म लिप्यते नरे, इसके सिवा तुम्हारे पास कोई और रास्ता नहीं है कि तुम कर्मों में लिपायमान मत हो। ऋषि कर्म करते हुए जीने की इच्छा करते हैं, उपदेश देते हैं, लेकिन ये भी कहते हैं कि तुम कर्मों में लिपायमान मत होना, सेवा करो निष्काम हो करके। ऐसी सेवा मत करो कि हम इनकी सेवा कर रहे हैं तो समय आने पर भी हमारी सेवा करें, वो व्यापार हो जाएगा। लोग सेवा करते हैं, कोई बीमार हो गया, किसी पे विपत्ति आ गई, तो लोग कहते हैं भैया चलो इसकी सेवा कर देते हैं ताकि ये भी हमारे हमें पर सेवा करें, हमारी सेवा करें। ये विपत्ति में हैं, सहायता कर देते हैं ताकि समय आने पर ये भी हमारी सहायता करें। क्यों ऐसा सोचते हैं? आप सहायता क्यों चाहते हैं? आप सेवा क्यों चाहते हैं? कोई बीमार हो गया, ठीक, आप स्वस्थ हैं, तो ये क्यों नहीं सोचते कि मैं स्वस्थ हूँ, ये बीमार है तो मेरा कर्तव्य होता है कि इस बीमार की सेवा करना। सेवा समझ करके, कर्तव्य समझ करके सेवा कर दो। हाँ, यदि आप ये समझते हैं कि यदि कि ये आदमी बीमार है और इसकी मैं सेवा करूँगा तो समय आने पर ये भी मेरी सेवा करेंगे, इसका मतलब ये होता है कि आप बीमारी को निमंत्रण दे रहे हैं। क्योंकि तभी आप सेवा आपसे तो तब पड़ेगी जब आप बीमार हो गए ना। वो दूसरा आदमी रोगी है, आप सेवा कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? ताकि मैं बीमार पड़ूं तब ये सेवा करें। बीमारी का आपने निमंत्रण पत्र भेज दिया है तो मेरे पास भी आना, वही आएंगे आपके पास जो आपने निमंत्रण दिया है। कोई आदमी विपत्ति में पड़ गया है और आपने सहायता की ताकि समय से मेरी सेवा करें, मतलब ये विपत्ति तो इसके बाद समय से मेरे पास भी आना ताकि मेरी सेवा करे, तो विपत्ति का आपने निमंत्रण भेज दिया, वो आएंगे आपके पास। अरे जिसको निमंत्रण भेजो वही तो आएगा ना।
इसलिए ये मत सोचो कि इसकी सेवा करूँगा, समय से मेरी सेवा होगी। मेरा कर्तव्य है सेवा करना। सेवा करो, भूल जाओ। हमारी भारतीय परंपरा तो ये कह, ये कहती है कि नेकी का दरिया में डाल, सेवा करो, भूल जाओ। बल्कि नीति में तो यहाँ तक कहा गया है, आदमी को दान इस प्रकार करना चाहिए कि दाएँ हाथ से दान करो तो बाएँ हाथ को पता न चले। तो हमारा ही तो हाथ है, दोनों पता कैसे चलेगा? इसका मतलब दान करो और भूल जाओ कि मैंने दान किया, उतार दो चीज, तब चित्त शुद्ध रहेगा। और याद करते रहोगे इसका मैंने मैंने इस, मैंने ऐसा दान किया वैसा दान दिया, तो अहंकार बढ़ जाएगा। और अहंकार आया, दान का फल गया। अहंकार आया, सेवा का फल गया। अहंकार आया, पूजा का फल गया। विनम्र बन करके, सरल बन करके जो करना चाहिए वो करें। तो मैं ये कह रहा था कबीर साहब पंक्ति को उदाहरण देते हुए कि करे खोज कबहू न भुलाई, कि जो खोज करता है वो भूलता नहीं है। इसी बार मैंने उदाहरण दिया था दत्तात्रेय जी का, कि उन्होंने 24 गुरु किया था। तो 24 गुरु करने का मतलब 24 जगह से उन्होंने दीक्षा नहीं ली थी, सार ग्रहण किया था। ऐसे ही हर जगह से सार ग्रहण करें, खोज करें, सीखना। जी आदमी को जिंदगी भर सीखते रहने की आवश्यकता है। जो ये कहता है क्या तो मैंने सीख लिया, अब मुझे सीखने की आवश्यकता नहीं, उसका उस आदमी के जीवन पत्थर बन गया। पत्थर पर पानी पड़ो डालो तो कोई पछिता नहीं है, मुलायम मिट्टी आकार ग्रहण करती जाती है। जीवन भर सीखना है, पदे पदे सीखना है। इसलिए दिमाग की खिड़की को खोल कर रखना होगा, हृदय को उदार बना करके रखना होगा, सारग्राही बना करके रखना होगा। करे खोज कबहू न भुलाए। साहब कहते हैं खोज करो, खोज करने वाला कभी भूलता नहीं है। सो झूठा जो सुत को तजी, गुरु की दया राम ते भजी। वह व्यक्ति झूठा है जो अपने पुत्र का त्याग करता है। साहब लक्षणा में अपनी बात कहते हैं। सदगुरु कबीर की वाणियों का आप शाब्दिक अर्थ करोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा कि वो क्या कह रहे हैं। लक्षणा और व्यंजना में साहब अपनी बात कहते हैं। प्रसंग देखोगे तो अर्थ अपने आप निकल आता है। सो झूठा जो सुत को तजी, वह व्यक्ति झूठा है जो पुत्र का त्याग करता है। यहाँ पुत्र है ज्ञान। जीव का पुत्र क्या है? ज्ञान। जीव ज्ञान स्वरूप है। ज्ञान कहाँ से पैदा होता है? जीव से तो पैदा होता है ना।
जीव को हटा दो तो ज्ञान कहाँ आएगा? ये सारे कला जो ज्ञान विज्ञान दुनिया में है, कला कौशल है, मत पंथ है, ग्रंथ संप्रदाय है, मंदिर मस्जिद है, इनका निर्माता कौन? ये जीव ही तो है। जीव ना हो तो ज्ञान विज्ञान का कोई विकास नहीं होगा, कला कौशल कोई विकास नहीं होगा, मंदिर मस्जिद का निर्माण नहीं होगा, पंथ मत पंथ का निर्माण नहीं होगा। देखो चंद्रमा में वैज्ञानिक पहुंच गए, वहाँ कोई मंदिर मस्जिद नहीं है, वहाँ कोई देवी देवता नहीं है, वहाँ कोई ग्रंथ पंथ नहीं है, क्योंकि जीव ही नहीं है, मनुष्य ही नहीं है। तो सारे ज्ञान विज्ञान कला कौशल मत पंथ संप्रदाय मंदिर मस्जिद और आगे बढ़ करके कहो तो सारे देवी देवताओं का सृजिता आदमी। सर राधाकृष्णन ने अपने भारतीय दर्शन में कहीं पर लिखा हुआ है कि आदमी का दिमाग देवता बनाने का कारखाना। सारे देवी देवता आदमी के दिमाग से बन बन करके निकलते रहते, आदमी को जैसी आवश्यकता होती है वैसे देवी देवता बनाता चला जाता है। और इस बात का प्रमाण यह है, सब समझ सकते हैं कि आज हिंदुओं में जितने भी देवी देवताओं की पूजा होती है, इनमें से किसी देवी देवता की पूजा ढाई तीन हजार साल पहले नहीं होती थी, लोग जाम नाम भी नहीं जानते थे। और ढाई तीन हजार साल पहले जिन देवी देवताओं की पूजा होती थी, आज हिंदुओं में उनमें से किसी देवी देवता की पूजा नहीं होती है। वेदों के देवता उषा, दधिक्रा, अश्विनी, इनकी पूजा कौन करता है? वेद के देवता अलग और आज के देवता अलग। आज के देवताओं का नाम वेदों में है ये नहीं है। ये सारी देवी देवता हिंदुओं में आज जिनकी पूजा है, सब ढाई हजार साल के भीतर पैदा हुए हैं। अरे संतोषी देवी तो अभी पैदा हुई थी और, और कहाँ चली गई पता भी नहीं चलती है। यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ मत पूछो कहाँ कहाँ, अब कहाँ रह गई संतोषी देवी? ये तो आदमी कि जिस जिस समय आवश्यकता होती है उस समय देवी देवता बना लिया करते हैं। मैं कह रहा था कि सो झूठा जो सुत को तजी, वह व्यक्ति झूठा है जो अपने अंतर्ज्ञान की अवहेलना करता है। हर आदमी का दिल गवाही देता है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन हम इतने जोश में रहते हैं, हमारी आदत हमारी आसक्ति इतनी प्रबल है कि हम अपने अंतर्ज्ञान की अवहेलना कर देते हैं, अंतरात्मा की आवाज़ को सुन नहीं पाते। अवहेलना करते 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 अंतरात्मा की आवाज़ दब जाती है। और जो आदमी अंतरात्मा की आवाज़ नहीं सुन पाता, अंतरात्मा अंदर ज्ञान की अवहेलना कर देता है, उसे कौन समझाएगा? इसलिए कोई भी काम करने के पहले विचार लें और तब काम करें तो पश्चाताप नहीं होगा। विचार नहीं करते हैं, लोभ में पड़ गए, भय में आ गए, आदत से लाचार हो गए, नहीं करना चाहिए ऐसा भी काम कर लिया, बाद में पश्चाताप, क्या फायदा।
कोई भी काम करने के पहले विचारें। <coughs> कैसे विचारें? ऐसे तो हर आदमी कहता है कि जो काम मैं करता हूँ सही काम करता हूँ, कोई आदमी नहीं कहता मैं गलत काम करता हूँ। हमारा काम सही या गलत, बस एक मिनट विचार ले आप काम करने के पहले। जो काम मैं करना चाहता हूँ, करने जा रहा हूँ, यही काम यदि दूसरा आदमी करना चाहे या मुझे करते हुए दिखाई पड़े तो मुझे कैसे लगेगा? इस काम को मेरे परिवार का अन्य लोग करना चाहेंगे तो मैं क्या अनुभव करूँगा? मुझे अच्छा लगेगा बुरा? यदि लगता है कि जो काम आप करने जा रहे हो परिवार के सदस्यों को वह काम करते देख कर के आप मन प्रसन्न हो जाएगा तो आप काम बहुत बढ़िया निश्चिंत होकर के कर लें। और आपको ये लगता है कि काम दूसरों करते देख करके आपका मन अप्रसन्न और दुखी हो जाएगा, समझ लो आपका काम गलत है, मत करिए। इतनी पहचान तो आप कर सकते हो। सारे वेद शास्त्रों के एक और धर दीजिए, सारे शास्त्रों का शास्त्र, सारे वेदों का वेद आपका दिल है, क्योंकि सारे शास्त्र और सारे वेद आदमी के दिल से ही तो निकले हैं। इसलिए अपने दिल की गवाही लीजिए। वो दिल की गवाही लेना ही अपने ज्ञान का सम्मान करना है, और दिल की गवाही न लेना, विचार न करना, ज्ञान की अवहेलना करना। सो झूठा जो सुत को त्यजी। साहब कहते हैं वह आदमी झूठा है जो अपने अंतर्ज्ञान की अवहेलना करता है, विवेक का उपयोग नहीं करता है। विवेक उपयोग करेंगे, अंतर्ज्ञान का सम्मान करेंगे, जीवन में कोई दुख नहीं रह जाएगा। गुरु की दया राम ते भजिए। लेकिन उसी व्यक्ति पर जब गुरु की दया हो जाती है, गुरु का उसे उपदेश मिल जाता है, तब वही व्यक्ति फिर राम का भजन करना शुरू कर देता है। Ram bhajan kya है? आत्मचिंतन, स्वयं को समझना। Ram bhajan है मोह का त्याग करके निर्मोह हो जाना। Ram bhajan है कामना का त्याग कर निष्काम हो जाना। Ram bhajan है आसक्ति त्याग करके अनासक्त हो जाना। Ram bhajan है क्रोध त्याग करके क्षमा कर लेना। Ram bhajan है हिंसा त्याग करके दया, करुणा और अहिंसा के रास्ते पर चलना। और Ram bhajan है सब तरफ अपने मन को समेट करके आत्मलीन हो जाना। मन आत्मलीन हो गया, जीवन की सर्वोच्च पराकाष्ठा तक हम पहुंच गए। बाहर का राम, कबीर साहब का राम बाहर कहीं नहीं है। कबीर साहब का राम घट घट में बसता है। बस रमे निरंतर आत्मा सब घट आठों याम, याही से संतन धरा राम तासु का नाम। घट घट में जो बस रहा है, वह राम, आपका अपना आपा। मन को दुनिया से लौटा करके आत्मलीन कर लेना, ये कब होगा? जब गुरु की दया होगी। गुरु की दया का मतलब गुरु द्वारा जब सच्चा बोध मिलेगा। गुरु की दया तो सब पर है ही, लेकिन जब हम अपनी दया खुद पर करेंगे, गुरु जो ज्ञान दे रहे हैं, संत महात्मा जो ज्ञान दे रहे हैं, उनको समझें, मनन करें, आचरण करें, तब वो दया काम आएगी। लोग कहा करते थे, महाराज दया करना, हमारे एक संत हैं अभी, अब तो प्राय वो ऐसा नहीं कहते, कहीं वो जाते थे। अब जाने के बाद जब वहाँ से चलने लगते थे तो घर वाले कहते थे, साहेब गुरुजी दया करना। तो कहा करते थे, भाई तुम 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 याद करते रहना तो दया बने रहे। दया में क्या है? दया या बस उसको, उसको, उसको पलट दो तो हो जाते ही याद। याद करते रहोगे तो दया बनी रहेगी, अब याद भूल जाओगे तो दया नहीं बनी रहेगी। तो संतों के के ज्ञान को हम याद करते रहेंगे तो उनकी दया हम पर बनी रहेगी। अब हमको उनके ज्ञान को याद करना भूल जाए तो दया कहाँ काम करेगी? तो यही दया है। उन्होंने जो हमें ज्ञान दिया, उस ज्ञान को हम मनन करें, चिंतन करें, आचरण करें, उनकी दया होगी। और जब ऐसा होगा तो तो फिर जो मन अभी Ram bhajan में नहीं लगता, वही मन पलट करके Ram bhajan में ऐसा लगेगा कि वहाँ से उसे दूर हटना भी नहीं चाहेगा। बस फिर जीवन हमारा कृतार्थ बन हो जाएगा। कबीर साहब तीन पंक्तियों पर मैंने थोड़ी चर्चा की कि वह आदमी जो गलत रास्ते पर चलते हुए लोगों को समझाकर सही रास्ते पर ले जाता है, समाज का बहुत बड़ा उपकारी है। हर आदमी को चाहिए जो जहाँ है, आपके घर के सदस्य हो, परिवार के सदस्य हों, नाते रिश्तेदार हों, यदि कोई गलत रास्ते पर जा रहा है, गलत काम कर रहा है, गलत चीज़ खा पी रहा है, तो शक्ति चले तो उसे समझाओ, समझा बुझाकर सही रास्ते पर लाने का काम करो। नहीं मानेगा तो मन में संतोष होगा कि मेरा अपने कर्तव्य मैंने कर लिया, फिर वो जाने। और हमें चाहिए कि हमें जो सही रास्ता मिला है उस रास्ते पर हम चलें और आगे खोज करते रहें, ताकि भूलने भटकने का अवसर ना हो। खोज करते करते वास्तविकता तक पहुंच जाएं। अंतर्ज्ञान का अवहेलना न करें, किंतु अंतर्ज्ञान का उपयोग करके Ram bhajan करते हुए इस संसार में रहकर संसार सेवा करते हुए भवसागर से पार हो जाएं। आप लोगों ने मेरी बात में बहुत ध्यान दे सुना, आप लोगों के प्रति बहुत बहुत आभार और अपनी वाणी को यहीं पर विराम।